ठीक है, तो आज का हमारा टॉपिक है biomedicalwastecategories and guidelines. Class शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं, कुछ भी लिखने की जरूरत नहीं है। क्लास के नोट्स आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिए जाएंगे, वहां से आप डायरेक्ट डाउनलोड कर सकते हैं। तो शुरू करते हैं हमारा हॉस्पिटल वेस्ट मैनेजमेंट वाले चैप्टर का अगला topic, that is biomedicalwasteguidelines. इसके पहले हम बायोमेडिकल वेस्ट पढ़ चुके हैं, उसके अंदर जो कुछ क्वेश्चंस और पूछे जाते हैं, सोर्सेज क्या होते हैं, हजार्ड्स क्या होते हैं, वो भी हम पढ़ चुके हैं। ये हम आज पढ़ेंगे बायोमेडिकल वेस्ट की गाइडलाइंस क्या होती हैं और उसकी कैटेगरीज क्या क्या हैं, इस पर भी सवाल आए हैं। आगे आने वाले वीडियोस में हम ट्रीटमेंट मोडालिटीज पढ़ेंगे, स्पिल मैनेजमेंट पढ़ेंगे और सिंबल्स कौन कौन से इंपॉर्टेंट होते हैं हॉस्पिटल वेस्ट मैनेजमेंट में, वो पढ़ेंगे। ठीक, तो शुरू करते हैं हमारे हॉस्पिटल वेस्ट मैनेजमेंट वाले चैप्टर का अगला टॉपिक। और भाई साहब बहुत ही बहुत ही बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक, हद important topic, that is biomedicalwastecategories and guidelines. अब ना शुरू करने से पहले ही समझ लो कि भाई अगर कोई तुमसे पूछता है कि बायोमेडिकल वेस्ट की कितनी कैटेगरीज होती हैं, तो भाई साहब कुछ यहाँ वहां नहीं सोचना, बोलना चार कैटेगरीज होती हैं। वो चार कैटेगरीज कौन सी होती हैं? वो हैं उसकी जो कलर कोडिंग है वही येलो, रेड, वाइट और ब्लू। खत्म बात। कौन कौन सा? येलो, रेड, वाइट और ब्लू। जिस चार कलर के डब्बे होते हैं बस वही उसकी कलर कोडिंग है और कुछ नहीं। तो कैटेगरीज चार कौन सी हैं? सबसे पहले आएगा येलो, उसके बाद आएगा रेड, उसके बाद आएगा वाइट और उसके बाद आएगा ब्लू। सबसे पहली चीज तो ये गांठ बांध लो कि भैया चार कैटेगरीज हैं और कुछ नहीं याद रखना, ठीक। सेकंड चीज जो याद रखने वाली है ना, वो ये कि इसके अंदर क्या-क्या चीज है उसको भी याद कर लो थोड़ा सा, कि भैया येलो के अंदर ना सारी जिंदा चीजें, यानी कि जो जिंदा थी या जो जिंदा हैं वो वाली चीजें डाल दो। अब जिंदा थी में ह्यूमन थे, ह्यूमन एनाटॉमिकल वेस्ट, एनिमल थे, animal anatomical waste, in fact micro organisms तो माइक्रो से निकले, माइक्रो लैब से निकले हुए सारे वेस्ट। उसके अलावा अगर आप बोलो तो जितनी भी ड्रग्स होती हैं, एक्सपायर्ड ड्रग्स हैं, वो भी कभी एक्टिव थी, एक्टिव एंजाइम्स वगैरह थे उनके अंदर, तो वो भी कभी जिंदा थी, वो भी निपट चुकी हैं। तो ये सारी चीज़ें आप येलो में डालोगे। और भी चीज़ें डालते हैं, हम अगली स्लाइड में पढ़ेंगे। और ना अगर आप देखो तो जो येलो कलर होता है, येलो कलर की क्या होती है? आग होती है। तो येलो कलर वाली ना ज्यादातर चीजों को आप इंसिनरेट कर देते हो, सिंपल। ये चीज याद रखना कि ज्यादातर जिंदा चीजें, अगर आप देखो ना, ज्यादातर जिंदा चीजें जो होती हैं वो येलोइश कलर की होती हैं। अपन भी ज्यादातर येलोइश कलर के होते हैं। अगर काटोगे शरीर तो अंदर की स्किन भी येलोइश कलर की दिखेगी।
तो येलो कलर जिंदा, ठीक है, और फिर येलो कलर की आग तो जला दो। ज्यादातर ज्यादातर येलो कलर के डिब्बे में जो डलता है उनको जला दिया जाता है, यानी इंसिनरेट कर दिया जाता है। तो ये तो हो गया येलो का, समझ गए, ऐसे याद रखना। फिर अगर हम बात करें रेड की, तो भाई आर फॉर रेड और आर फॉर रिसाइक्लेबल। तो री रिसाइक्लेबल जो होते हैं, ठीक है, R for red, R for recyclable. तो रिसाइक्लेबल जो होते हैं ना, उन सारी चीजों को आप रेड में डालोगे। अब रिसाइक्लेबल मटेरियल किसका बना होता है, ज्यादातर रबड़ के बने होते हैं या प्लास्टिक के बने होते हैं। तो इनसे बनी हुई चीजों को ना आप रेड में डालोगे, जैसे कि ग्लव्स हो गया, या फिर ट्यूबलिंग्स हो गई, या फिर वैक्सीनेट वैक्यूटेनर हो गया, या फिर आप बोलोगे तो कैथेटर्स हो गए। तो ये सारी चीजें आप रेड में डालोगे। मुख्यतः रिसाइक्लेबल जो चीजें कर सकते हो और जो प्लास्टिक की बनी होती हैं वो, तो कैसे याद करेंगे, आर फॉर रेड, तो आर फॉर रिसाइक्लेबल, ठीक है। और अगर आप देखो ना, तो यही जो आर है इसका आप एक डंडी हटा दो तो बन जाएगा पी। तो प्लास्टिक की चीजें भी सारी की सारी आपको रेड के अंदर डालनी है, समझ गए। जैसे कि सिरिंज हो गया, उसकी नीडल निकाल दी आपने, तो प्लास्टिक सिरिंज जो है उसको भी इसमें डाल दो। तो ज्यादा प्लास्टिक वाली चीजें आप रेड वाले में डालोगे, ये समझ गए। आगे हम देखेंगे क्या क्या रहेगा अभी याद करने के लिए, ओके। फिर आता है भैया वाइट। तो जो हमारा वाइट होता है ना, उसमें क्या डालोगे, तो वाइट के अंदर देखो आएगा आपका ये इतना बड़ा टी। वाइट है या फिर आपका क्या है, ज्यादातर वाइट ही होता है या फिर होता है ट्रांसलूसेंट। तो देखो इतना बड़ा टी आया, टी आया। तो टी से क्या होता है, टी से होता है तीर। तीर कमान देखा है, धनुष बाण वाला तीर कमान। तो तीर कैसा दिखता है, ये जो टी है इसकी नीचे की लाइन तो ऐसी रखो, और ऊपर वाली जो ये लाइन है ना, इसको आप क्या कर दो, नीचे की लाइन ऐसी करी, ऊपर की लाइन को टेढ़ा कर दो, तीर हो गया ये। टी से तीर बन गया। और तीर की सबसे खास बात क्या होता है कि सामने से ये कैसा होता है, नुकीला होता है। नुकीला यानी शार्प होता है। तो शार्प वेस्ट किसमें जाएंगे आपके, वाइट या ट्रांसलूसेंट में, समझ गए। तो वाइट से क्या याद आया, वाइट में देखो टी है, ट्रांसलूसेंट में देखो टी है, टी से होता है तीर। तो तीर का जो टी है उसको ऐसा कर दो तो ऐसे तो दिखता है तीर, है ना। तो तीर कैसा होता है, नुकीला होता है, यानी कि शार्प होता है। तो शार्प वेस्ट जो है वो किस में डालोगे आप, वाइट या ट्रांसलूसेंट डिब्बे में डालोगे।
याद रहेगा। अब बहुत सारे इसमें, इसमें आपको नीडल्स आ जाएंगी, इसमें आपको ब्लेड्स आ जाएंगी, इसमें आपको सूचर नीडल्स आ जाएंगी। सारी नुकीली चीजें जो हैं और पैनी चीजें हैं वो सारी की सारी शार्प चीजें आप वाइट या ट्रांसलूसेंट डब्बे में डालोगे। समझ गए? याद रहेगा। उसके बाद आता है आपका ब्लू बॉक्स। अब ब्लू बॉक्स में क्या डालोगे? अब ब्लू बॉक्स में अगर याद करना है क्या डालोगे तो भैया पता, अपने बचपन में चलो, मम्मी आती थी, दोनों भाई हम लोग लड़के बैठे रहते थे, मम्मी को हाथ में सबसे पहले ना यहाँ वहाँ कुछ देखती थी तो सबसे पहले पता नहीं कैसे यार, पर उनको मिल जाती थी एक मेटलिक रॉड। देती थी, ऐसी सुटाई करती थी ना हम लोगों की कि हम लोग जहां जहां वो रॉड पड़ती थी ना, वो शरीर कैसा पड़ जाता था, नीला पड़ जाता था। इनफैक्ट कभी चलो अगर बचपन में तुम लोग को कुछ ज्यादा ही प्यार से पाला गया है तो थोड़ा बड़े हो जाओ, थोड़ा जब बड़े हो जाओगे तो हॉस्टल में रहे होगे, हॉस्टल में साला दारू पी के लड़ाई भी की होगी। अब जब दारू पी के लड़ाई करते हो ना साला, तो हाथ में सबसे पहले पता क्या आती है? हाथ में आती है बॉटल, ठीक है, तो ग्लास की बॉटल। तो ये ग्लास की बॉटल लेते हो, देते हो एक पीठ में मिला के, तो पीठ पे कैसा पड़ जाता है? ब्लू, नीला पड़ जाता है जब बॉटल खींच के मारते हो पीठ पे। या फिर इनफैक्ट अगर आपके पास ग्लास रॉड को इमेजिन करो तो ग्लास रॉड भी अगर खींच के मारोगे तो ब्लू पड़ जाएगा। तो या तो ग्लास की बॉटल खींच के पीठ पे मार दो या मेटलिक रॉड खींच के पीठ पे मार दो, पड़ना हमेशा नीला ही है। तो नीला मतलब मेटलिक इम्प्लांट्स और ब्रोकन ग्लास वायल्स या एम्प्टी ग्लास वायल्स। समझ गए? तो ब्लू में क्या रखोगे? ब्लू में या तो आप रखोगे मेटलिक इम्प्लांट्स वगैरह रखोगे या फिर ब्रोकन या एम्प्टी वायल्स रखोगे, ठीक है। अब ये वैक्सीन वायल्स भी हो सकती हैं, मेडिसिन वायल्स भी हो सकती हैं, या तो ब्रोकन रहेंगी या तो एम्प्टी रहेंगी ग्लास वाली। समझ गए? तो ऐसे आप याद रख सकते हो। फिर से क्विक रिकैप भैया, येलो, येलो ज्यादातर जिंदा लोग येलो टाइप के दिखते हैं, तो ज्यादातर जिंदा चीजें येलो में, येलो कलर की आग होती है, तो यानी कि ज्यादातर येलो वालों को इंसिनरेट कर दोगे। R for red, R for recyclable, ठीक है। और यही आर जो है, आर का एक डंडी हटा दो तो पी बन जाएगा, तो प्लास्टिक। तो सारी प्लास्टिक और रिसाइकलेबल चीजें आपको रेड में डालनी है। उसके बाद आ गया आपका वाइट, तो वाइट के टी से क्या हो गया, वाइट के टी से हो गया तीर, तो तीर का जो टी है वो ऐसा दिखता है, तो ये क्या होता है, शार्प होता है या नुकीला होता है, तो शार्प और नुकीली चीजें आप डाल दो वाइट के अंदर। जो ब्लू होता है तो ब्लू में या तो मेटलिक रॉड से आपकी सुटाई हो जाएगी या तो आपको ग्लास की बॉटल से मारा जाएगा, और दोनों में कैसा पड़ेगा आपको, नीला पड़ेगा। तो मेटेलिक इम्प्लांट्स या ब्रोकन ग्लास वायल्स या empty glass vials of vaccines and medicines, इनको डालोगे आप ब्लू में। याद हो गया? तो ये याद रखने, ये बहुत काम आने वाला है आगे, ठीक है। तो ये हो गया हमारा बायोमेडिकल वेस्ट की कैटेगरीज और कौन-कौन सी चीजें। अब शुरू करते हैं क्या-क्या इसके अंदर आता है। तो सबसे पहली चीज भैया येलो के अंदर क्या-क्या आएगा। पहली चीज कि भैया येलो जो है वो आठ सब क्लासेस में डिवाइड किया गया है, और ये जो येलो कलर का बैग होता है ना या डिब्बा होता है, ये नॉन क्लोरिनेटेड प्लास्टिक बैग होता है। नॉन क्लोरिनेटेड शब्द याद रखना, ठीक है। अब हमने जो कहा कि इसमें आठ सब क्लास होती हैं कैटेगरीज में, तो वो आठ के अंदर कौन-कौन से वेस्ट आते हैं। पहला आता है human anatomical waste. Human anatomical waste मतलब कि इंसानों से रिलेटेड पार्ट्स, बॉडी पार्ट्स वगैरह, इंसानों से रिलेटेड चीजें, आदमियों से, औरतों से, इंसानों से रिलेटेड चीजें जो कि वेस्ट में आती हैं, जैसे कि ह्यूमन टिश्यूज हो गए, ह्यूमन ऑर्गन्स हो गए, बॉडी पार्ट्स हो गए, प्लासेंटा हो गया, फीटस हो गया, टूथ हो गया, ये सभी आपको हॉस्पिटल से निकलते हुए दिख जाएंगे। तो ये सारे के सारे वेस्ट आप काय में डालोगे? ये सारे के सारे वेस्ट, इतना बड़ा दिख रहा है यार कलर, कौन से में डालोगे? येलो में डालोगे। अब आपने येलो डब्बे में तो डाल दिया, उसके बाद उनका क्या करोगे? तो उसके बाद उनको आप, मैंने कहा था येलो है तो भैया सबसे पहली चीज तो जला डालो, सबसे अच्छी चीज है जला डालो। भाई अब आ, इंसानों को क्या करते हैं मृत्यु के बाद ज्यादातर क्या करते हैं, जला देते हैं। तो जितनी भी जिंदा चीजें होती हैं उनको निपटाना है तो भी जला डालो, जो जिंदा थी और मर गई हैं उनको भी जला डालो, तो इंसिनरेशन। उसके अलावा क्या कर सकते हैं, प्लाज्मा पायरोलिसिस भी कर सकते हैं और डीप बरियल भी कर सकते हैं। अब ना ये इंसिनरेशन क्या होता है, प्लाज्मा पायरोलिसिस क्या होता है, डीप बरियल क्या होता है, ये हम अगला टॉपिक जो हम पढ़ेंगे, अगला वीडियो जो हम करेंगे, that that will be treatment modalities of biomedical waste. उसमें हम इनको अच्छे से समझेंगे, इनकी फोटोज देखेंगे। अभी सिर्फ नाम याद रखना है, ठीक। तो सबसे पहली सब क्लास क्या थी, ह्यूमन एनाटॉमिकल वेस्ट। उसमें इंसानों से related tissue, organ, body parts, जैसे कि डिलीवरी के बाद प्लासेंटा हो गया या फिर फीटस है, टूथ है, ये सब चीज़ें जो वेस्ट निकलेंगी इनको हमने पीले डब्बे में डाला या पीले बैग में डाला, या तो जला दिया, इंसिनरेट कर दिया, या तो प्लाज्मा पायरोलिसिस कर दिया, या उनको ज़मीन के नीचे गाड़ दिया, ठीक है। तो वही इंसानों के साथ जब मृत्यु के बाद क्या होता है कि या तो जला देते हैं या तो गाड़ देते हैं, तो वही कर दिया, ठीक है।
ऐसे ही एनिमल एनाटॉमिकल वेस्ट है। अब एनिमल एनाटॉमिकल वेस्ट क्या है कि भैया रिसर्च की तुमने जानवरों पे, जानवरों के रिसर्च की, उनकी मृत्यु हो गई या उनके टिश्यूज के निकाल के आपने रिसर्च की, तो उनके टिश्यूज, उनके ऑर्गन्स, उनके बॉडी पार्ट्स, ये सब भी तो निकलेंगे रिसर्च फैसिलिटीज से एज अ वेस्ट प्रोडक्ट। तो ये जो वेस्ट होते हैं इनको आपने किसमें डाला, इतना बड़ा दिख ही रहा है, येलो कलर के डिब्बे में डाला। और इस येलो को क्या किया, फिर वही या तो इंसिनरेट कर दो, या तो प्लाज्मा पायरोलिसिस कर दो, या तो डीप बरी कर दो, ठीक। तो that was our second class of yellow category, that is animal anatomical waste. उसके बाद बहुत इंपॉर्टेंट आ रहा है सॉइल्ड वेस्ट। सॉइल्ड का मतलब क्या होता है? सॉइल्ड का मतलब होता है कि जीवाणुओं से या किसी चीज से सॉइल्ड हो गया, कोई चीज लगी, जैसे हम पट्टी बांधते हैं अपने चोट पे, तो फिर जब पट्टी हटाते हैं तो उस पर पूरा खून खून लगा था, दैट इज खून से सॉइल्ड हो गया। या फिर कहीं पस आती रहती है, हम पट्टी बाँध देते हैं, फिर जब पट्टी निकालते हैं तो पूरी पस पस उस पट्टी में, पट्टी से सॉइल्ड हो गई, ठीक है। तो वो चीज़ लग जाना। जैसे हम फेस मास्क वगैरह पहनते हैं तो सामने ऊपर की तरफ क्या होता है, पूरे कीटाणु वगैरह ऊपर जम जाते हैं फेस मास्क से, तो फेस मास्क भी ऊपर से कीटाणुओं से सॉइल्ड हो गया, ठीक है। तो ऐसी चीजें जिन पे इन्फेक्शियस मटेरियल या फिर कहना चाहिए कि जिन पे ब्लड लगा हो, पस लगी हो, जीवाणु लगे हो, तो उससे सॉइल्ड हो, दैट इज सॉइल्ड वेस्ट, ठीक है। अब इसमें एक चीज बहुत इंपॉर्टेंट याद रखना कि भैया इसमें कोई प्री ट्रीटमेंट की जरूरत नहीं होती है, इसको आपने डब्बे में डालोगे और सीधा उसको ट्रीटमेंट मोडालिटीज की तरफ भेज दोगे, ठीक है। अब ये सॉलिड वेस्ट के अंदर क्या-क्या एग्जांपल्स हैं, देखो पहला तो रुई, आप कॉटन से चोटों को साफ करते हो, उसके अलावा ड्रेसिंग मटेरियल जो आप पट्टी वगैरह बांधते हो, जब वो पट्टी खोलोगे तो वो उस, उस पूरी ब्लड से या पस से या इन सब चीज़ों से सॉइल्ड होगी, येलो डब्बे में डाल दो। प्लास्टर कास्ट, जब आप प्लास्टर बांधते हो किसी की चोट के ऊपर, उसके बाद जब उसको निकालते हो तो भी सॉइल्ड होगा, उसको डाल उठा के येलो में डाल दो, क्योंकि वो these are all contaminated with bloods and body fluids, तो इन सबको निकालो और येलो डब्बे में डाल दो। उसके बाद अभी जो पीपी किट वगैरह पहन रहे हो उसमें भी कुछ चीजें हैं, जैसे कि शू कवर आप पहनते हो, शू कवर पहन के जब आप वार्ड्स वगैरह में घूम, शूज के नीचे अपन पीपी किट में कवर नहीं पहनते हैं, आगे हम फोटो देखेंगे, तो उसको भी उठाओ क्योंकि वो नीचे से पूरा सॉइल्ड हो गया है चीजों से, तो उसको उठा के आप येलो में डाल दो। जो हम मास्क पहनते हैं इस वक्त, जैसे कि एन नाइन्टी फाइव हो गया, फेस मास्क हो गया, सर्जिकल मास्क हो गया, वो सब भी क्या होता है, सामने की तरफ से, बाहर की तरफ से पूरा डस्ट और कीटाणुओं से सॉइल्ड हो जाता है, तो उसको भी उठा के आप येलो डब्बे में डाल दो, ठीक। उसके अलावा बैग्स, कई बैग्स होते हैं जिसके अंदर डिस्कार्डेड या रेसिडुअल ब्लड्स होते हैं या ब्लड कंपोनेंट्स होते हैं, है ना। जब से आप ब्लड बैग, आई मीन आप वहाँ जाते हो, ब्लड बैंक में जाते हो तो ब्लड कंपोनेंट लेते हो या होल ब्लड लेते हो, तो जब वो यूज हो गया तो फिर उस ब्लड बैग का या ब्लड कंपोनेंट वाले बैग का क्या करना है, उसको आपको येलो में डालना है, अब यहाँ पे एक चीज याद रखना बहुत इंपॉर्टेंट है और उसको याद कर लेना इनफैक्ट कि कि ब्लड का ब्लड बैग होता है और यूरिन बैग होता है, ठीक है। तो ब्लड कौन से कलर का होता है? ब्लड मुख्यतः ज़्यादातर क्या है, हमेशा ही रेड कलर का होता है और यूरिन ज़्यादातर येलो कलर की होती है। तो रेड को येलो में, येलो को रेड में, ऐसे याद कर लो। तो ब्लड बैग जो होता है तो उसमें रेड कलर का ब्लड होगा तो उसको येलो कलर के डिब्बे में डालना है, और यूरिन बैग, यूरिन बैग के अंदर येलो कलर की यूरिन होगी तो उसको रेड कलर के डिब्बे में डालना है। समझ गए? तो क्या याद किया हमने? हमने याद किया कि रेड कलर का जो ब्लड बैग होता है उसको हमको येलो कलर के डब्बे में डालना है और येलो कलर की यूरिन जो यूरिन बैग में होती है उसको हमको रेड में डालना है। समझ गए? तो रेड को येलो, येलो को रेड, याद रहेगा? तो ऐसे याद कर लेना कि रेड यानी कि ब्लड बैग उसको येलो डब्बे में डालो, येलो यानी कि यूरिन बैग उसको रेड डब्बे में डालो, ठीक है। ये याद रखना बहुत कंफ्यूजन होता है। अब आपने ये सब जो सॉइल्ड वेस्ट है इनका क्या किया, इसको आप उठाओ और सबसे पहली चीज़ तो वही है कि सबसे अच्छी चीज़ है भैया जला डालो या प्लाज्मा पायरोलिसिस कर दो या डीप बरी कर दो, ठीक है। उसके अलावा क्या कर सकते हो, या फिर आप ऑटोक्लेविंग कर दो, माइक्रोवेविंग कर दो या हाइड्रोक्लेविंग कर दो और उसके बाद छोटे-छोटे टुकड़ों में काट दो, श्रेडिंग कर दो और म्यूटिलेशन कर दो, छोटे-छोटे छोटे टुकड़ों में काट दो उसके बाद, ठीक है। समझ गए? तो सॉइल्ड वेस्ट समझ में आ गया क्या होता है, क्या इसके एग्जांपल्स और आखिर में क्या करना है। फिर वही ये जो ऑटोक्लेविंग है, माइक्रोवेविंग है, हाइड्रोक्लेविंग है, ये सब क्या होता है ये हम अगले टॉपिक जो वीडियो में पढ़ेंगे, दैट इज अगला वीडियो जो देखेंगे treatment modalities in biomedical waste, उसमें सारी फोटोज देखेंगे और समझेंगे क्या है। अभी सिर्फ नाम, ठीक है। तो इसको याद करने के लिए सबसे अच्छी चीज़ क्या है भैया, यहाँ पे भी अगर आप ऊपर वाले में देखो तो इसको आई पी डी याद कर लो और उसके नीचे वाले को भी मुख्यतः आई पी डी ही है, incineration, plasma pyrolysis, deep burial, ठीक है, याद हो गया ये। तो I P D, I P D, incineration, plasma pyrolysis, deep burial, ठीक है, समझ गए। तो ये क्योंकि ये सब जो वेस्ट है ना, ये देखो ये ड्रेसिंग प्रेसिंग और ये सब कुछ, और इनफैक्ट आपको ये जो बॉडी पार्ट्स वगैरह हैं, टिश्यूज, आपको आईपीडी के थ्रू ही मिलेंगे। आईपीडी में आपने सैंपल लिया होगा इन सब चीज़ों का, उसके बाद लैब में भेजा होगा। इनफैक्ट ये प्लास्टर और ड्रेसिंग वगैरह आप चेंज करोगे आईपीडी में करोगे तो आईपीडी याद कर सकते हो, incineration, plasma pyrolysis, deep burial, समझ गए। तो ये हो गया आपका सॉइल्ड वेस्ट। उसके बाद तीसरे नंबर पे आता है एक्सपायर्ड या डिस्कार्डेड मेडिसिन। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, पता क्यों? क्योंकि ना पहले जो होता था ना, चार कलर्स होते थे, पहले वाले जो चार कलर्स होते थे ना, वो येलो तो होता था और रेड भी होता था और ब्लू भी होता था, मगर परेशानी क्या है यहाँ पे ब्लैक होता था। ब्लैक को हटा दिया गया है और व्हाइट को ले आए हैं। तो एक्चुअली में जो एक्सपायर्ड मेडिसिन पहले ना ब्लैक में होती थी, पर इसको भूल जाओ, अभी एक्सपायर्ड डिस्कार्डेड मेडिसिन जो है उसको हमने येलो के अंदर डाल दिया है, ठीक है। फिर वही ये जो मेडिसिन वगैरह हैं ये कभी काफ़ी एक्टिव हुआ करती थी, एक्टिव इंग्रेडिएंट्स हुआ करते थे, एक्टिव एंजाइम्स हुआ करते थे, यानी ये मेडिसिन भी कभी जिंदा थी जो कि अब एक्सपायर हो गई हैं। तो जो जिंदा थी और एक्सपायर हो गई, काय में डाल दिया तुमने उनको? येलो में डाल दिया, है ना। तो एक्सपायर्ड या डिस्कार्डेड मेडिसिन, इनके एग्जांपल्स के तौर पे इसमें जो आउटडेटेड मतलब कि एक्सपायरी डेट के ऊपर हो गई हैं, कंटेमिनेटेड हो गई हैं। कंटेमिनेटेड यानी कई बार देखा है कि बारिश वगैरह में तुम वो दवाई का टैबलेट एक खोल लेते हो, दूसरी भी दूसरी भी हल्की सी कट जाती है, जब उसको खाने के लिए खोलते हो बाद में एक दो दिन बाद तो एकदम वो सीज जाती है, एकदम ऐसे दब जाती है, मतलब कि वो कंटेमिनेट हो गई, उसको नहीं खाना। या डिस्कार्डेड मेडिसिन हैं, जो दवाइयाँ अब इस्तेमाल की नहीं हैं, ख़राब हो चुकी हैं, उनको आपने डिस्कार्ड कर दिया। या इनफैक्ट जो साइटोटॉक्सिक ड्रग्स होती हैं, ये सारी की सारी चीज़ें, यानी कि आउटडेटेड मेडिसिन, कंटेमिनेटेड या डिस्कार्डेड मेडिसिन, साइटोटॉक्सिक ड्रग्स, ये सभी के सभी को आपको किस में डालना है? येलो कलर के डिब्बे में डालना है। अब येलो कलर के डिब्बे में डाल तो दिया, उसके बाद आप इसका करोगे क्या? फिर वही है, इंसिनरेशन कर दो, प्लाज्मा पायरोलिसिस कर दो, या और साथ में या तो इनकैप्सुलेशन भी कर सकते हो। तो इसको आपको डीप पर ही तो करना नहीं है, तो आप क्या करोगे, आई पी ई, इंसिनरेशन, उसके बाद प्लाज्मा पायरोलिसिस, और क्योंकि ई फॉर एक्सपायर्ड ड्रग्स है तो ई यहाँ पे आपने डी की जगह पे ई रख दिया, ठीक है। तो याद रखना कि ये जो एक्सपायर्ड ड्रग्स हैं इनको आपको डीप पर ही नहीं करना है, इनको आप इनकैप्सुलेशन कर दोगे। ये इनकैप्सुलेशन क्या होता है हम आगे समझेंगे फोटोज के साथ ट्रीटमेंट मोडालिटीज वाले वीडियो में, ठीक। उसके अलावा या तो आप इसको इंसिनरेट कर दो या फिर आप वापस फार्मा कंपनी को भेज दो, सिंपल, ठीक है। उसके बाद आता है केमिकल वेस्ट। तो केमिकल वेस्ट में क्या आएगा? केमिकल वेस्ट कहाँ से निकल सकता है आपके हॉस्पिटल में या लैब्स में या रिसर्च फैसिलिटीज में? तो जब आप डिसइंफेक्ट करने के लिए यूज करते हो इंसेक्टिसाइड्स वगैरह, वो केमिकल वेस्ट होते हैं, या फिर जो केमिकल कंटेनर्स होते हैं, जो केमिकल कंटेनर्स है ना जिसमें कि ये केमिकल्स आए हैं, वो सारे केमिकल कंटेनर्स, इन सबको आप क्या करोगे, इन सबको आप सबसे पहली चीज तो येलो डब्बों में डालोगे और फिर वही है कि या तो इंसिनरेट कर दो या फिर फार्मा कंपनी को वापस भेज दो। ठीक, तो these are all chemical waste. Chemical waste में क्या क्या आएगा, वो केमिकल्स जो हम डिसइंफेक्शन करने के लिए यूज करते हैं और वो कंटेनर्स जिसमें ये केमिकल्स आए थे, वो सारी चीजें आपने येलो में डाला और इसको करने के लिए आपने ट्रीटमेंट मोडालिटीज के तौर पे या तो इनको जला दो या फिर वापस फार्मा कंपनी को भेज दो। समझ गए? तो these are all chemical waste. अब क्या आता है, अब आता है आपका लिक्विड वेस्ट। तो भैया लिक्विड वेस्ट में क्या आएगा? लिक्विड वेस्ट में सबसे पहली चीज तो इमेजिन करो, लिक्विड वेस्ट आपको अस्पताल में कहाँ पे मिलेगा? लिक्विड वेस्ट आपको मिलेगा लैब्स में, बायोकेमिस्ट्री लैब्स में मिलेगा, पैथ लैब में मिलेगा आपको, रेडियो लैब में मिलेगा आपको। जैसे डिसइंफेक्टिंग एक्टिविटीज में जो आपने लैब में लिक्विड यूज किया है, या फिर आपने जो एक्सरे जो यूज किया है वो एक्सरे फिल्म जो बनाई जिसमें डिप करके निकालते हैं वो एक्सरे का जो लिक्विड होता है, या फिर आपने फॉर्मलिन में जो पैथ लैब में आपने फॉर्मलिन में उसको स्टेबलाइज किया होगा आपने वो फॉर्मलिन वगैरह, या एनार्ट में आपने जिसमें बॉडीज को रखा होगा फॉर्मलिन वगैरह, वो फॉर्मलिन, या फिर आपने पैथ लैब में जो इन्फेक्टेड सिक्रीशंस हैं आप पैथ लैब में लगे होगे बॉडी सिक्रीशंस वगैरह को, वो सिक्रीशंस, या फिर आपने पैथ लैब में मेडिसिन डिपार्टमेंट से अलग-अलग डिपार्टमेंट से बॉडी फ्लूइड्स एस्पिरेट करके टेस्ट के लिए भेजे होंगे, वो बॉडी फ्लूइड्स हो गए या इंसेक्टिसाइड्स हो गए, ये सभी के सभी लिक्विड वेस्ट में आएंगे। अब जब ये लिक्विड वेस्ट में आएंगे तो इनको करना क्या है, सब इसमें याद रखने ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। इनको पहले आपको प्री ट्रीट करना है, यानी पहले आपको डिसइंफेक्ट करना है, उसके बाद आप ड्रेन करोगे। ऐसे ही नहीं बस बहा दोगे, पहले आप प्री ट्रीट करोगे उसके बाद आप ड्रेन कर दोगे। तो लिक्विड वेस्ट में मुख्यतः आपको क्या याद रखना है, लिक्विड वेस्ट में मुख्यतः वो एक्सरे वगैरह जो हम डिप करते हैं लिक्विड में वो, या फिर जो बॉडी फ्लूइड्स एस्पिरेट करते हैं टेस्ट करने के लिए, या इन्फेक्टेड सिक्रीशंस वगैरह होते हैं, या लैब्स में जो फॉर्मलिन वगैरह होते हैं, इनको मुख्यतः याद रखना है कि इनको आपको येलो कलर के डिब्बे में डालना है और डिस्कार्ड या डिस्पोज ऑफ या ट्रीट कैसे करना है, पहले प्री ट्रीट करोगे, पहले डिसइंफेक्ट करोगे, उसके बाद ड्रेन कर दोगे। तो ये हो गया आपका लिक्विड वेस्ट, समझ गए। उसके बाद आता है आपका डिस्कार्डेड लिनन हो गई, मैट्रेसेस हो गई, बेडिंग्स हो गई, जो कि कंटेमिनेट हो चुकी हैं ब्लड या बॉडी फ्लूइड से। अब भैया जो पेशेंट है पेशेंट ज़मीन पे तो सोता नहीं है, पेशेंट को आप आईपीडी में एक बिस्तर देते हो, ठीक है। अब जो उस बिस्तर पे जो चादर बिछी होती है, उसके बाद उस बिस्तर पे जो बेडिंग्स होती हैं, तकिया कवर वगैरह होते हैं, मैट्रेसेस होती हैं, जो ओढ़ने का कपड़ा होता है, ओढ़ने की चादर होती है, ये सभी के सभी वो पेशेंट को चोट लगी है, इन्फेक्टेड है, बॉडी सिक्रीशंस हो रहे हैं, तो ब्लड या बॉडी फ्लूइड्स उसके जो होते हैं उससे वो खराब हो जाती है या वो चीज़ें उसमें लग जाती हैं। तो आप क्या करोगे, पहले उसको प्री ट्रीट करोगे, फिर आपने प्री ट्रीट कर दिया, डिसइंफेक्ट कर दिया, फिर नॉन क्लोरिनेटेड डिसइंफेक्शन करोगे, मतलब आप उसका, उसके बाद या तो उसको जला दोगे या तो छोटे-छोटे टुकड़ों में बांट दोगे, श्रेडिंग। समझ गए? तो सातवीं जो सब क्लास आती है येलो में वो होती है डिस्कार्डेड लिनन, मैट्रेस, बेडिंग्स, जो कि कंटेमिनेट हो जाती है पेशेंट के ब्लड या बॉडी फ्लूइड से। उनको आप प्री ट्रीट करोगे, क्या करोगे, नॉन क्लोरिनेटेड डिसइंफेक्शन से डिसइंफेक्ट करोगे और उसके बाद या तो जला दोगे या तो छोटे-छोटे टुकड़ों में बांट दोगे। समझ गए? तो this was seventh sub class, discarded linen, mattress और बेडिंग्स। फिर सबसे आखिरी में जो सब क्लास आती है ना येलो वाले की, वो होती है माइक्रोबायोलॉजिकल वेस्ट या बायोटेक्नोलॉजिकल वेस्ट। अब ये है क्या? कुछ नहीं है, वही जो माइक्रोबायो माइक्रोबायोलॉजी की या बायोकेमिस्ट्री की लैब से निकलते हैं ना, ये वो है। तो इसमें क्या-क्या निकल सकता है? अब माइक्रो में जाओगे तो तुमको क्या मिलेगा, वहाँ पे क्या करते हैं, कल्चर प्लेट्स होती हैं जिसमें आप कल्चर के थ्रू माइक्रो ऑर्गेनिज्म को उगाते हो, या स्पेसिमेन होते हैं माइक्रो ऑर्गेनिजम्स के जिनमें उगाया जाता है वो सारी चीज़ें। तो इनको आप क्या करोगे, फिर वही है, ये माइक्रो ऑर्गेनिज्म जिंदा है, इनको क्या करोगे, येलो में डालो, ठीक है। इनफैक्ट ग्लूकोमीटर की जो स्ट्रिप्स होती हैं, जब आपने ब्लड शुगर वगैरह नापा उसके बाद वो स्ट्रिप्स जो हैं उनको भी येलो में डालोगे। और जो मैंने कहा था याद है, ब्लड बैग, भैया जो आपका ब्लड बैग है ना उसको आपको येलो में डालना है। जो हमने डिस्कस किया था ना कि भैया ब्लड बैग येलो में, यूरिन बैग रेड में, तो ब्लड बैग को आपको येलो में डालना है, ठीक। फिर क्या करोगे इसका, तो भैया वही है कि इसमें भी प्री ट्रीटमेंट की ज़रूरत होती है, तो आपने नॉन क्लोरिनेटेड डिसइंफेक्शन किया और उसके बाद आपने उसको जला डाला, यानी कि इंसिनरेट कर डाला। समझ गए? तो ये थे आपके येलो कलर में क्या-क्या चीज़ें आती हैं। आपको जो क्वेश्चन पूछा जाता है ना, एमसीक्यू डायरेक्ट पूछ लिया जाता है, ये नहीं पूछा जाता कि इसके अंदर क्या है। आपको डायरेक्ट पूछ लिया जाता है कि बताओ ब्लड बैग किस, किस में डालोगे, येलो में डालोगे। ड्रेसिंग किस में डालोगे, येलो में डालोगे। ह्यूमन टिश्यू किस में डालोगे, येलो में डालोगे। साइटोटॉक्सिक ड्रग किस में डालोगे, येलो में डालोगे। ऐसा क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक है, समझ गए? या फिर उसका पूछ लिया जाता है कि इसको कैसे ट्रीट करोगे, तो जला डालोगे, जला डालोगे, ज्यादातर को तो जला डालोगे। समझ गए? तो हमको Biomedical waste की जब हम कैटेगरीज या गाइडलाइन पढ़ते हैं तो चार चीजें याद रखनी है। पहला, कौन सी कैटेगरी में आता है, किस तरह का वेस्ट है, उस वेस्ट के एग्जाम्पल क्या है, और सबसे आखिरी में कि उसको ट्रीट कैसे करोगे। समझ गए? तो ये हो गया आपका भैया ट्रीटमेंट मोडालिटीज की कैसे उसको ट्रीट करोगे और क्या-क्या चीजें येलो बैग में होंगी। समझ गए? अब आता है इसमें कौन-कौन सी चीजें हमने देखी थी। देखो ये anatomical waste, human anatomical waste आपको दिख रहा है, आपको प्लासेंटा वगैरह भी दिख रहा है, टूथ वगैरह भी आपका ह्यूमन एनाटॉमिकल वेस्ट में जो लैब एनिमल्स हम यूज करते हैं रिसर्च करने के लिए वो आपको मिल जाएगा एनिमल एनाटॉमिकल वेस्ट में। फिर बॉडी फ्लूइड्स वगैरह जो हम निकालते हैं वो आपको मिल जाएगा लिक्विड वेस्ट वगैरह में। उसके बाद हमने जो माइक्रोबायोलॉजिकल कल्चर प्लेट्स होती हैं वो आपको माइक्रोबायोलॉजिकल वेस्ट में मिल जाएगा। याद है हमने शू कवर वगैरह देखा था तो, और मास्क देखा था हमने, वो आपको मिल जाएगा सॉइल्ड वेस्ट में। उसके बाद बेड लिनन वगैरह हमने देखी थी, उसके बाद पट्टियां वगैरह हमने देखी थी, ये भी सॉइल्ड वेस्ट में। ब्लड बैग हमने देखा था, उसके बाद एक्सपायर्ड मेडिसिन हमने देखी थी। ये सारी की सारी चीजें किसमें आएंगी? येलो के अंदर आएंगी। तो येलो डब्बे में इन सारी चीजों को डालना है। समझ गए? अब एक और चीज याद रखना कि ये जो येलो बैग्स होते हैं ना, ये येलो बैग्स जो होते हैं ये बायोडिग्रेडेबल वेस्ट प्रोडक्ट्स जो होते हैं उनको इन येलो बैग्स में डाला जाता है। वही जो हमने कहा जिंदा चीजें जो होती हैं ज्यादातर जब मर जाती हैं बायोडिग्रेडेबल होती हैं, तो उनको येलो बैग में डालना है। उसके अलावा एक और चीज याद रखना, दैट इज आपका three D's in hospital waste. ये थ्री डीज क्या होता है हॉस्पिटल वेस्ट मैनेजमेंट में? ये three D's in hospital waste management है डिसइंफेक्शन, डिस्पोजल एंड ड्रेनेज। ठीक है, तो ये थ्री डीज हैं। कैसे याद करोगे? डिस, डिस, ड्रेन। मैं तो ऐसे याद करता हूँ, dis dis drain, dis dis drain, dis dis drain. तो डिसइंफेक्शन, डिस्पोजल और drainage, dis dis drain, three D's जो है वो ऐसे याद कर सकते हो। उसके अलावा एक एमसीक्यू मिला था कि भैया अगर एक जो एचआईवी पेशेंट है उसकी ड्रेसिंग है जो कि उसके ब्लड में सोक्ड है, उसको क्या करोगे? तो I will say कि भैया पहले उसको ट्रीट करो वन परसेंट हाइपोक्लोराइड से, उसके बाद उसको जलाने के लिए येलो बैग में डाल के भेज दो। ये एक एमसीक्यू मिला था सीधा सीधा, तो उसको क्या करना चाहिए, कैसे करना चाहिए, तो उस पर कई बार इस पे एमसीक्यू मिल चुका है अलग अलग प्लेटफॉर्म्स पे, तो उसका आंसर ऐसा है। ठीक, तो ये था आपका पूरा का पूरा येलो बैग। तो इतनी चीजें तो येलो बैग या येलो कैटेगरी में पता होनी चाहिए। ठीक है, हम हमेशा अब येलो कैटेगरी बोलेंगे। ठीक, उसके बाद आता है सेकंड नंबर पे दैट वाज रेड कैटेगरी. तो ये जो रेड कैटेगरी होती है ना, इसमें रेड कलर का नॉन क्लोरिनेटेड प्लास्टिक बैग होता है या फिर कंटेनर होता है। अगर प्लास्टिक बैग होता है ना तो उसकी थिकनेस कितनी होनी चाहिए, at least more than 50 microns होनी चाहिए। रेड में याद रखना कि कोई प्री ट्रीटमेंट की जरूरत नहीं होती है, सीधा आप डब्बे में डाल दो, ठीक। अब इसमें रेड वाले जो बैग होता है इसमें कौन सा वेस्ट आता है, तो इसमें कंटेमिनेटेड वेस्ट आता है या रिसाइक्लेबल वेस्ट आता है। अब ये कंटेमिनेटेड या रिसाइक्लेबल वेस्ट के एग्जांपल्स क्या हैं? ज़्यादातर जो डिस्पोजेबल आइटम्स होते हैं ना, वही जो हमने कहा था भैया, क्या कहा था हमने, आर, आर से एक वो हटा दो तो पी हो जाएगा, यही कहा था हमने कि भैया आर से रेड और आर से रिसाइक्लेबल, यही आर जो है इसकी ये जो डंडी है इसको हटा दो कि तो बन जाएगा पी, तो पी से हो जाएगा आपका प्लास्टिक। तो वही तो है यहाँ पे, ज़्यादा देखो तो प्लास्टिक की रबड़ की तो होंगी जो ट्यूबलिंग्स होती हैं, जो कैथेटर्स होते हैं, आईवी सेट्स होते हैं, यूरिन बैग, याद है हमने यूरिन बैग के लिए क्या याद किया था? यूरिन बैग में क्या होती है, यूरिन होती है, यूरिन होती है येलो, तो येलो को हमने रेड में डाला है, यानी कि रेड बैग में डाला है। और हमने क्या कहा था, ब्लड बैग होता है, ब्लड में क्या होता है, ब्लड बैग में क्या होता है, ब्लड, ब्लड किस कलर का होता है, रेड, तो रेड को किसमें डाला था, येलो में, तो येलो बैग में आपने क्या डाल दिया, ब्लड बैग, ठीक। तो भैया हमने यूरिन बैग को रेड में डाल दिया। उसके बाद जो सिरिंज वगैरह होती है, यहाँ सिरिंज को याद रखना, सिरिंज विदाउट निडल है, ये दिख रहा है सिरिंज विदाउट निडल, प्लास्टिक की जो सिरिंज है जिसमें निडल नहीं है, सिरिंज विदाउट निडल है, ये सिरिंज में निडल नहीं है, तब उसको आपको रेड बैग में डालना है क्योंकि वो प्लास्टिक की है, ठीक है। तो सिरिंज विदाउट निडल। उसके बाद ग्लव्स हो जाते हैं, ये जो ग्लव्स हैं आपके, ये सब भी आपको रेड बैग में डालना है। अब इस ग्लव में चाहे ब्लड लगा हो, चाहे सॉइल लगी हो, चाहे इन्फेक्टेड मटेरियल लगा हो, ये जो ग्लव है ना, ग्लव को आपको रेड में डालना है, खत्म बात। क्यों? क्योंकि रबड़ का ग्लव है, प्लास्टिक का ग्लव है, इसको आपको रेड में डालना है। क्यों? क्योंकि रिसाइक्लेबल है, इसलिए हमको इसमें डालना है। खत्म हो गई बात, कुछ नहीं सोचना। ग्लव है, चाहे साफ सुथरा है, चाहे खाली है, चाहे वो उसमें ब्लड लगा है, इन्फेक्टेड मटेरियल लगा है, उसको आपको रेड में डालना, खत्म हो गई बात, ठीक। उसके बाद वैक्यूटेनर, वैक्यूटेनर भी भैया, वैक्यूटेनर पे अगर आपको सवाल आता है कि वैक्यूटेनर काय में डालना है, तो सीधी सी बात है भैया, वैक्यूटेनर हमको पता है प्लास्टिक के होते हैं, हमको इसको रेड में डालना है, कोई दूसरी चीज आपको नहीं सोचनी है, वैक्यूटेनर मतलब रेड, खत्म बात, ठीक है। उसके बाद पीपीई किट, इनफैक्ट दूसरे नाम से आ जाता है हजमत सूट्स जो होते हैं, वो किस में डालोगे आप? पीपीई या पीपीई किट तो हमने देखी हुई है फोटोज में, तो वो पीपीई किट या हजमत सूट जो है आपको पूरा का पूरा रेड बैग में डालना है। इनफैक्ट ऑक्सीजन मास्क जो आज की डेट में हम यूज कर रहे हैं, वो भी क्यों? क्योंकि ये जो ऑक्सीजन मास्क होता है ये प्लास्टिक का होता है, इसलिए इसको हमको रेड में डालना है, ठीक। अब आपने जब इन सब चीज़ों को रेड में डाल दिया, अब जब आप इसको ट्रीटमेंट फैसिलिटी पे ले गए तो वहाँ पे आपको इसका क्या करना है, तो जब ये वाला जो रेड वाला बैग है, इस बैग या डब्बा, इसको आप जब ट्रीटमेंट वाली जगह पे ले गए तो कुछ नहीं, इसको आपको या तो सबसे पहली चीज़ ऑटोक्लेविंग करोगे, माइक्रोवेविंग करोगे या हाइड्रोक्लेविंग करोगे, ठीक। उसके बाद श्रेडिंग या म्यूटिलेशन करोगे या ऑटोक्लेविंग, माइक्रोवेविंग, हाइड्रोक्लेविंग, क्योंकि इसको एक तरह से डिसइंफेक्ट तरह का कर दिया, डिसइंफेक्ट कर दिया। उसके बाद आपने इसको श्रेडिंग या म्यूटिलेशन किया। श्रेडिंग या म्यूटिलेशन में क्या करते हैं, छोटे-छोटे टुकड़ों में बांट देते हैं। और सबसे आखिरी में याद रखना, सबसे इंपॉर्टेंट, क्योंकि आर फॉर रिसाइक्लेबल था, यानी कि आपको इसको फिर से यूज करना है, तो आपने इनको छोटे-छोटे टुकड़ों को क्या किया, एनर्जी रिकवरी कर ली, यानी कि या तो आपने इनको फ्यूल के जैसे यूज कर लिया जला के, या तो आपने रोड मेकिंग में आजकल इस्तेमाल करते हैं प्लास्टिक्स को, तो उसमें यूज कर लिया, ठीक। तो इसके ट्रीटमेंट मोडालिटीज को अच्छे से याद करना। डिसइंफेक्ट करने के लिए तो ठीक है, ऑटोक्लेविंग, माइक्रोवेविंग या हाइड्रोक्लेविंग में से कुछ कर सकते हैं। उस ये सब करने के बाद उनको छोटे-छोटे टुकड़ों में बांटने के लिए या तो श्रेडिंग या तो म्यूटिलेशन कर सकते हैं। श्रेडिंग या म्यूटिलेशन आपने कर लिया, अब इसको आपको इसको एज अ एनर्जी सोर्स के तौर पे इस्तेमाल करना है, तो एज अ फ्यूल इस्तेमाल कर सकते हो जला के, या फिर एज अ रोड मेकिंग के लिए आप इन प्लास्टिक्स को यूज कर सकते हो, ठीक। तो क्या क्या चीज़ें होती हैं हमको दिख रहा है, इसमें ग्लव्स आपको मिल गया है, इसमें सिरिंजेस विदाउट निडल है, ये याद रखना, वैक्यूटेनर है, ये भी याद रखना रेड में। उसके बाद आईवी सेट्स हो गए आपको, उसके बाद आपके कैथेटर्स हो गए, राइल्स ट्यूब हो गई, उसके बाद जो आपको ट्यूबलिंग्स लगती हैं वो हो गए, उसके बाद आपको फोलीस कैथेटर हो गया, उसके बाद आपको यूरिन बैग हो गया, ठीक है। तो फोलीस कैथेटर, राइल्स ट्यूब, उसके बाद जो आईवी सेट्स लगते हैं, उसके बाद जो ट्यूब्स वगैरह यूज होती हैं, सिरिंजेस, ग्लव्स, वैक्यूटेनर्स, ये सब के सबको आपको रेड के अंदर डालना है, ठीक है। क्यों? क्योंकि प्लास्टिक के हैं, रिसाइक्लेबल है, इसलिए आपको इसको रेड में डालना है। अब एक और चीज याद रखना रेड को, ठीक है, यहाँ पे देखो कहीं भी हमने इंसिनरेशन यूज नहीं किया, तो याद रखना जो रेड बैग है उसको कभी भी इंसिनरेट नहीं करोगे। क्यों नहीं करोगे? क्योंकि उसमें कैडमियम होता है, ठीक है। तो कैसे याद करोगे? रेड कैड, कैसे याद करोगे? Red cad, red cad, red cad, red cad, red cad. तो रेड में कैडमियम होता है और इसीलिए इसको इंसिनरेट नहीं किया जाता है, ठीक है। याद रखना इसको रेड कैड, तो रेड में, रेड बैग में कैडमियम होता है, इसलिए इसको इंसिनरेट नहीं करना है। Got it?
अब आता है भाई साहब अपना व्हाइट बैग। व्हाइट बैग या फिर कह सकते हैं कि जो ट्रांसलूसेंट बैग होता है, व्हाइट या ट्रांसलूसेंट बैग होता है। ये किस तरह का होता है? ये पंचर प्रूफ, लीक प्रूफ और टेम्पर प्रूफ प्लास्टिक बिन होता है। अब भैया पंचर प्रूफ और लीक प्रूफ तो होना ही पड़ेगा ना, क्योंकि इसमें हमको मेटल वो जो शार्प वेस्ट है उसको डालना है। इसको हमने कैसे याद किया था, याद है? इसको हमने कैसे याद किया था? ये क्या है? वाइट है, तो टी से हमने याद किया था तीर। तो जो ये तीर होता है ये आगे से नुकीला होता है, यानी कि शार्प होता है, तो शार्प वेस्ट सारे के सारे वाइट में डालने हैं। तो वाइट में आप क्या डालोगे? वाइट में आप डालोगे शार्प वेस्ट जिन और इंक्लूडिंग जिसमें मेटल्स वगैरह होता है। देखो नीडल्स वगैरह हैं, ज़्यादातर सूचर नीडल्स हैं, स्कैल्पल्स वगैरह हैं, तो इन सबको आपको शार्प वेस्ट है ये, इन सबको आपको वाइट में। जैसे कि हब कटर होता है, जब आप इम्यूनेशन इम्यूनाइजेशन साइट पे जाओगे तो वहां देखोगे जो जैसे ही वो वैक्सीनेट करती हैं बच्चे को, उसके बाद हब कटर में डाल के काट देती हैं नीडल को। वो नीडल्स जो होती हैं वो आपको शार्प वेस्ट में, सूचर नीडल्स होती हैं, सूचर नीडल्स जो होती हैं उनको भी आपको शार्प वेस्ट में, लंबा पंचर नीडल्स होती हैं वो भी आपको शार्प वेस्ट में आएगा, ब्लेड्स, स्कैल्पल्स वगैरह होंगी वो भी आपको शार्प वेस्ट में आएंगी। इनफैक्ट सबसे इंपॉर्टेंट चीज याद रखना, syringes with fixed needle, syringes with fixed needle, जैसे कि आपको बीसीजी सिरिंज, इसमें याद रखना कि ये जो नीडल है ना ये फिक्स्ड है, ऐसे अलग नहीं होती है, ये फिक्स्ड है। तो ये जो सिरिंजेस विथ फिक्स्ड नीडल है ना, इसको आपको व्हाइट में डालना है। यहाँ हमने क्या देखा था, इसमें फिक्स्ड नीडल नहीं थी इन सिरिंज में, इनकी नीडल को हटा दिया गया है। वो नीडल कहाँ है? वो नीडल्स ये हैं, उनको व्हाइट में डाल दिया गया है और बाकी प्लास्टिक को रेड में डाल दिया गया है। मगर ये जो बीसीजी वाली होती है ना, ये जो है ये फिक्स्ड नीडल है, इस नीडल को हटाया नहीं जा सकता, इसीलिए इसको नीडल के साथ इसको हम व्हाइट में डाल देते हैं। ठीक है, तो सिरिंजेस विद फिक्स्ड नीडल जैसे कि बीसीजी सिरिंज, इसको व्हाइट में डाल देना, और जैसे कि लैंसेट वगैरह को भी आप डायरेक्ट व्हाइट में डाल सकते हो, डालना है। ठीक है, तो ये हो गया आपका नीडल्स या शार्प वेस्ट। शार्प वेस्ट से रिलेटेड सारी चीजें, स्कैल्पल्स वगैरह आपको दिख रहे हैं यहाँ पे, स्कैल्पल्स, ब्लेड्स वगैरह, सूचर नीडल्स दिख रही हैं। उसके बाद आपको बीसीजी सिरिंज दिख रही है जिसमें फिक्स्ड नीडल है आपको। उसके बाद आपको जो फिक्स नीडल वाली नहीं थी सिरिंजेस, उनकी नीडल आपने निकाल ली है, उसके बाद व्हाइट में डाल दो, और लंबा पंचर नीडल वगैरह ये सब कुछ आपको व्हाइट में डालना है। अब आपने व्हाइट डब्बे में डाल तो दिया, अब क्या करोगे? अब फिर वही, पहले तो भैया डिसइंफेक्ट करना है, तो या तो आप ऑटोक्लेव कर लो या तो ड्राई हीट स्टेरिलाइजेशन कर लो। ड्राई हीट स्टेरिलाइजेशन क्या होता है वही हम अगले जो वीडियो आएगा उस treatment modalities of biomedical waste उसमें देखेंगे क्या होता है और कैसे करते हैं।
फिर आपने उनको डिसइंफेक्ट कर लिया, फिर छोटे छोटे टुकड़ों में कर लो, श्रेडिंग या म्यूटिलेशन कर लो। उसके बाद या तो ज़मीन में गाड़ सकते हो, सैनिटरी लैंडफिल, ये सैनिटरी लैंडफिल क्या होता है इसको भी हम अगले वीडियो में समझेंगे। वेस्ट शार्प पिट में डाल दो। वेस्ट शार्प पिट क्या होती है ना, हर जो पीएचसी होता है ना, पीएचसी के पीछे जाओगे तो ऐसा आपको एक पिट दिखेगा जो कि क्लोज रहता है, उसमें ऐसा एक पाइप होता है और पाइप के ऊपर एक ढक्कन होता है। यहाँ पे आपने वो जो हब कटर से या शार्प वेस्ट या नीडल्स होती है ना, ये इसके अंदर डाला जाता है और ये ज़मीन के अंदर होता है पूरा का पूरा। तो ये नीडल्स जो होती हैं ये यहाँ जाके जमा होती जाती हैं, जब भर जाती हैं तो इस पिट को बंद कर दिया जाता है, दूसरा पिट खोला जाता है। तो किसी भी पीएचसी सीएचसी में आप जाओगे तो उसमें देखना पीछे की तरफ शार्प पिट आपको मिल जाएगा, ठीक है। तो वेस्ट शार्प पिट होता है, फिर आपने उसमें डाल दिया और फिर या तो आप उसको रिसाइकिल कर सकते हो, या तो सेंट्रल लैंडफिल कर दी, शार्प पिट कर दिया, फिर रिसाइकिल आप उसको कर सकते हो, ठीक। तो ये हो गया आपका पूरा का पूरा वाइट वाले में। उसके बाद आता है आपका ब्लू वाला। अब ब्लू वाले में क्या करोगे आप? ब्लू वाले में सबसे पहली चीज तो ब्लू बॉक्स जो होता है, इसको हमने पढ़ा भी था कि भैया जो ब्लू बॉक्स होता है उसमें क्या डालोगे, तो हमारी जो सुटाई होती थी मेटल रॉड से, उससे हम ब्लू पड़ जाते थे, या फिर जो हॉस्टल में लड़ाई होती है उसमें ग्लास बॉटल जो होती है उससे सुटाई होती है तो भी नीला पड़ जाता है। तो मेटल में आपको मेटल इम्प्लांट्स आ जाएंगे और ग्लास में आपको ब्रोकन ग्लासेस आ जाएंगे या फिर ग्लास वायल्स आ जाएंगी वैक्सीन्स या ड्रग्स की जो कि एम्प्टी हैं। तो वही देखो यहाँ पे लिखा है ग्लासवेयर। ग्लासवेयर में क्या आएगा, ब्रोकन ग्लासेस हो जाएंगे, डिस्कार्डेड या कंटेमिनेटेड ग्लासेस हो जाएंगे, या फिर एम्प्टी, याद रखना ये एम्प्टी को कैपिटल किया है, एम्प्टी मेडिसिन वायल्स और एम्प्टी वैक्सीन वायल्स, इनको आप क्या करोगे, इनको आप ब्लू में डाल दोगे। तो ये जो एम्प्टी मेडिसिन या वैक्सीन वायल्स हैं इनको आप ब्लू में डाल दोगे। उसके अलावा जो ब्रोकन ग्लासेस वगैरह हैं कंटेमिनेटेड, ये ब्रोकन जो हैं उनको भी आप ब्लू में डाल दोगे, ठीक। उसके बाद मेटेलिक बॉडी इम्प्लांट्स में क्या आएगा, मेटेलिक बॉडी इम्प्लांट्स में जैसे कि ऑर्थो डिपार्टमेंट में चले जाओगे तो वहाँ पे जो इम्प्लांट्स होते हैं, प्लेट्स होती हैं, स्क्रूज होते हैं, वायर्स होते हैं, तो ये सारे के सारे इम्प्लांट्स हैं, इनको आप उठा के ब्लू के अंदर डाल दोगे, ठीक। तो आपने आपने इसको ब्लू के अंदर डाल दिया। अब क्या करोगे आप इसको, सबसे पहली चीज़ तो भैया सोडियम हाइपोक्लोराइड से आप डिसइंफेक्ट करोगे, या फिर वही ऑटोक्लेविंग, माइक्रोवेविंग या हाइड्रोक्लेविंग से आप उसको डिसइंफेक्ट कर सकते हो और उसके बाद रिसाइकलिंग के लिए आप इसको भेज दो, ठीक। तो ये है आपका ब्लू बॉक्स। ब्लू बॉक्स के अंदर क्या डालोगे और उसको कैसे ट्रीट करोगे, समझ गए। तो ये थे आपके मुख्यतः चार बॉक्स जो इस्तेमाल होते हैं। कौन-कौन से आपका होता है, येलो, रेड, वाइट और ब्लू।
ठीक, तो भैया येलो में हमने समझ लिया था कि येलो के अंदर ज़्यादातर जिंदा चीज़ें, सॉलिड वगैरह, ये सबको आपको येलो में डालना है। उसके हमने एग्जांपल्स देख लिए। उसके बाद हम रेड पे आए। रेड में ज़्यादातर हमको क्या करना है, रिसाइकलेबल या प्लास्टिक वाली चीज़ें हैं वो सब रेड में डालना है। याद रखना रेड को इंसिनरेट नहीं करना है क्योंकि उसमें कैडमियम होता है। फिर हमने व्हाइट को देखा, व्हाइट में सारी नुकीली चीज़ें, पैनी चीज़ें, यानी कि शार्प वेस्ट आपने व्हाइट में डाल दिया सारा का सारा। ब्लू, ब्लू में आपने ग्लासवेयर और मेटलिक बॉडी इम्प्लांट्स आपने डाल दिए। अब ना एक ब्लैक बैग नाम की भी चीज़ होती है। ये ब्लैक बैग में क्या डालते हैं, जो प्लास्टिक कवर्स होते हैं ना, जैसे सिरिंज वगैरह है, सिरिंज के ऊपर वो जिस पैकेट के अंदर आती है वो पैकेट्स वगैरह उठा के, या फिर जो दवाइयाँ जो होती हैं जिन पैकेट्स में आती हैं ना, वो प्लास्टिक के जो पैकेट्स होते हैं उनको आपको ब्लैक बैग में डाल, याद रखना ये ब्लैक बैग Biomedical Waste की कैटेगरी में नहीं आता है, लेकिन ब्लैक बैग में कंफ्यूजन होता है, इसीलिए बता रहा हूँ कि जो रैपर्स वगैरह होते हैं ना, ये जो रैपर्स वगैरह होते हैं उनको ब्लैक में डाला जाता है। इनफैक्ट जब हम इंसिनरेशन पढ़ेंगे ना, तो इंसिनरेशन में जब चीज़ों को जला दिया जाता है तो उसके बाद जो राख बचती है, इंसिनरेटेड ऐश, उसको भी हम ब्लैक बैग में, क्योंकि इसको कैसे याद रखोगे, इंसिनरेटर जलाने के बाद जो राख होती है वो काले रंग की होती है, तो उसको काले रंग के डिब्बे में डाला जाता है। मगर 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 याद रखना कि ये जो ब्लैक डब्बा या ब्लैक बैग होता है ये biomedicalwastecategories में अब नहीं आता है, ठीक है। बायोमेडिकल वेस्ट कैटेगरी में आता है येलो, येलो के बाद रेड, रेड के बाद व्हाइट और व्हाइट के बाद ब्लू, बस ये चार कलर आते हैं, ठीक। अब हमने ये तो देख लिया कि ये जो biomedicalwastecategories होती हैं उनके अंदर क्या-क्या चीजें आती हैं और कौन-कौन से वेस्ट आते हैं। हमको ये भी जानना बहुत जरूरी है कि क्या नहीं आता है, क्योंकि उसी पे सवाल आता है कि क्या नहीं आता है, तो ये भी देख लेते हैं। देखो भैया, रेडियो एक्टिव वेस्ट जो है वो कहीं भी आपको Biomedical Waste की चारों कैटेगरीज में मिला नहीं, तो रेडियो एक्टिव वेस्ट नहीं आता है। जो हजार्डियस वेस्ट या केमिकल्स, हजार्डियस केमिकल्स या हजार्डियस वेस्ट होते हैं ना, वो भी नहीं आते हैं बायोमेडिकल वेस्ट की गाइडलाइंस में। अब म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन का जो नगर निगम का कचरा होता है ना, वो आता ना गाड़ी वाला आया घर से कचरा निकाल, ठीक है, तो या वो स्वच्छ भारत का इरादा, तो वो देखा है आपने, उसके अंदर दो कलर कोडिंग में किया गया है, ग्रीन और ब्लू। तो भैया वो ये ब्लू नहीं है, याद रखना, म्युनिसिपल का जो सॉलिड वेस्ट होता है वो नहीं आता है। पर ये जो ग्रीन और ब्लू है इनमें क्या है, इन जनरल अपन बात कर रहे हैं, तो नीला डब्बा होता है और हरा डब्बा होता है। तो इसमें क्या डालते हैं, नीले डब्बे में डालते हैं आप सूखा कचरा, याद है, और ग्रीन डब्बे में डालते हैं आप कौन सा, गीला कचरा। इसको याद कैसे करेंगे? तो देखो मैं तो यही बोलता हूँ, जी से आता है ग्रीन और जी से आता है गीला, तो ग्रीन में गीला कचरा। हालांकि इस पे क्वेश्चन नहीं आता है, ये जनरल नॉलेज के लिए है, कभी अगर फेंकना हो तो। तो G for green, G for गीला कचरा ग्रीन में डाल दो और सूखा कचरा ब्लू में डाल दो। मगर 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 ये जो म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन का सॉलिड वेस्ट होता है ना, ये नहीं आता है बायोमेडिकल वेस्ट की गाइडलाइंस में, ये पढ़ रहे हैं हम, ठीक। उसके बाद जो लेड एसिड बैटरीज वगैरह होती हैं वो भी नहीं आती हैं। इनफैक्ट जो ई वेस्ट होता है ना वो भी नहीं आता है बायोमेडिकल वेस्ट गाइडलाइन में। हाँ, सवाल ज़रूर आता है कि ई वेस्ट को डिस्पोज ऑफ करने का सबसे अच्छा तरीका क्या है, तो उसका सबसे अच्छा तरीका है कि उसको रिसाइकिल कर दो, समझ गए। <clears throat> तो ये है ई वेस्ट। उसके बाद जेनेटिकली इंजीनियर्ड माइक्रो ऑर्गेनिज्म जो रिसर्च लैब्स में निकलते हैं उनको भी आपको biomedicalwasteguidelines में इंक्लूडेड नहीं है, ठीक। तो ये वो सारी चीजें हो गई जो बायोमेडिकल वेस्ट की गाइडलाइंस में इंक्लूडेड नहीं है। उसके बाद अगर मैं बात करूं कि एक एमसीक्यू आया था कि अगर को ये जो हमने कहा ना ट्रीटमेंट फैसिलिटीज होती हैं, ट्रीटमेंट मोडालिटीज होती हैं, तो ये कोई भी हेल्थ केयर फैसिलिटी जो है should not have treatment and disposal facility if biomedical treatment facility is 75 kilometer is within 75 kilometer. इसका मतलब क्या है, कोई भी जो अस्पताल है उसके 75 किलोमीटर के दायरे में, 75 किलोमीटर के दायरे में अगर कोई ऐसी फैसिलिटी है जहां पे बायोमेडिकल वेस्ट को ट्रीट किया जाता है, तो ये अपने अस्पताल में उसको ट्रीटमेंट के डिस्पोजल की फैसिलिटी नहीं रखेगा, क्योंकि उसके 75 किलोमीटर के दायरे में एक फैसिलिटी अवेलेबल है। अगर 75 किलोमीटर के से ज़्यादा दूर है कोई ट्रीटमेंट फैसिलिटी, तब वो अपने अस्पताल में ट्रीटमेंट फैसिलिटी खोल सकता है। अगर विद इन 75 किलोमीटर की रेंज में है तो वो हेल्थ केयर फैसिलिटी अपने यहाँ treatment and disposal facility biomedical waste के यहाँ नहीं खोलेगी। तो इसमें ये 75 किलोमीटर याद रखना कि अगर विद इन 75 किलोमीटर है तब तो आपको नहीं खोलनी है, क्योंकि आपको अपना सारा कचरा जो बायोमेडिकल वेस्ट है उसको आउट सोर्सिंग के थ्रू इस पचहत्तर विद इन 75 किलोमीटर जो ट्रीटमेंट फैसिलिटी है वहां भेजना है, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट चीज है, ठीक। तो इतनी चीजें हैं भाई साहब जो आपको बायोमेडिकल वेस्ट की कैटेगरीज और गाइडलाइंस में पता होनी चाहिए। तो अगर हम बात करें सवाल की, तो ये बायोमेडिकल वेस्ट की गाइडलाइंस पे भी सवाल आता है और कैटेगरीज पे भी सवाल आता है, ठीक है। ये सारे सवाल हैं जो आपको हॉस्पिटल वेस्ट मैनेजमेंट में आए हुए हैं, तो ये हम पढ़ चुके हैं, ये हम पढ़ रहे हैं, बाकी के हम आगे आने वाली क्लास में पढ़ेंगे, ठीक। तो भाई थ्योरी एग्जाम की बात करूं तो भाई साहब स्टार क्वेश्चन है। थ्योरी एग्जाम में सीधा सीधा शॉर्ट नोट आ जाता है, इनफैक्ट लॉन्ग क्वेश्चन भी आता है, तो आपको थ्योरी एग्जाम के लिए तो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ठीक है। वाइवा के लिए हद इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वाइवा में कहीं ना कहीं पूछा ही जाएगा। इनफैक्ट थ्योरी में आपको देखना ये कहीं ना कहीं सेशनल, पीयू या यूज में पूछा जाएगा। वाइवा में भी मैं शर्त लगा रहा हूँ सेशनल, पीयू या यूज में पूछा जाएगा। इनफैक्ट स्पॉट्स में भी ये डब्बे रख दिए जाते हैं और आपसे बोल दिया जाता है कि भैया बताओ, या इनफैक्ट एमसीक्यू में इमेज बेस्ड क्वेश्चन आ जाता है कि किसी के भी इमेज रख दी जाती है और बोला जाता है इसमें कौन सा वेस्ट आएगा बताओ। तो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, स्टार क्वेश्चन है ये बायोमेडिकल वेस्ट की कैटेगरीज और गाइडलाइन याद रखना ही रखना है। इस चैप्टर में कुछ और पढ़ो ना पढ़ो, ये तो पढ़ लेना भाई साहब, ठीक। अगर मैं बात करूं वाइवा की तो फिर वही है, वाइवा में सीधा पूछ लिया जाता है कि भैया येलो के अंदर क्या डालोगे और उनके कौन कौन सी सब क्लास होती है, उनके एग्जाम्पल बोल दिए जाते हैं और उनको कैसे ट्रीट कर दिया जाएगा ये पूछा जाता है। अगर मैं बात करूं रेड वाले डब्बे की तो रेड में भी आपको वही चीज पूछी जाती है वाइवा में कि भैया क्या डालोगे, उसको क्या क्या एग्जाम्पल है और कैसे ट्रीट करोगे। और वाइवा के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सीधा पूछ लिया जाएगा, रेड बैग को इंसिनरेट करेंगे कि नहीं, अगर आप बोलोगे नहीं तो क्यों नहीं, तो उसमें कैडमियम होता है इसलिए नहीं, ठीक। व्हाइट वाले में सीधा सीधा वाइवा का क्वेश्चन है आपका कि क्या डालोगे, तो शार्प वेस्ट, उसके एग्जाम्पल पूछ ले जाते हैं और उसको ट्रीट कैसे करोगे ये पूछ लिया जाता है, ठीक। ब्लू का भी बहुत सिंपल है, ब्लू में भी वही पूछ लिया जाता है कि भैया क्या डालोगे, वाइवा में पूछ लिया जाता है, उसके एग्जाम्पल्स क्या हैं और उसको कैसे आप ट्रीट या डिसइंफेक्ट या डिस्पोज ऑफ करोगे, ठीक। ये वाइवा में पूछा जाता है ब्लैक प्लास्टिक बैग। तो आपसे क्या पूछा जाता है, जो ब्लैक प्लास्टिक बैग है ना, जो कि बायोमेडिकल वेस्ट की गाइडलाइन में आता है, उसमें क्या डालोगे, तो आप सोचने लगते हो क्या क्या क्या। और किताब अगर गलती से पुरानी है आपकी तो पुरानी में क्या था, ब्लैक सही में बायोमेडिकल वेस्ट की गाइडलाइन में आता था और उसमें एक्सपायर्ड मेडिसिन वगैरह डालते थे, तो आप वो बोल देते हो, लेकिन भैया नहीं, ये बायोमेडिकल वेस्ट की गाइडलाइन में नहीं आता है, मगर जो रैपर्स वगैरह होते हैं उनको हम ब्लैक में डालते हैं या इंसिनरेटेड ऐश को डालते हैं। और वाइवा का बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कि भैया क्या-क्या चीजें नहीं डालोगे या क्या-क्या चीजें बायोमेडिकल वेस्ट गाइडलाइन में नहीं आती हैं, ठीक। तो ये आपसे वाइवा में पूछ लिया जाता है। अगर मैं बात करूं एमसीक्यूज की, तो जितने भी अंडरलाइन पार्ट आपको मिलेंगे हमारे नोट्स और स्लाइड्स में, वो सभी पीजी एंट्रेंस एग्जाम में पूछे गए एमसीक्यूज हैं जो पूछ चुके हैं या जो आ सकते हैं। तो सबसे पहली चीज तो येलो पे पूछा गया था किस तरह का बैग होता है, तो नॉन क्लोरिनेटेड प्लास्टिक बैग होता है।
उसके बाद पूछा गया था भैया येलो में क्या क्या चीज़ें डालते हैं, तो human anatomical waste, animal anatomical waste, soiled waste, microbiological waste, इस पे भी एमसीक्यू आ चुका है। इनफैक्ट सॉइल्ड वेस्ट पे एमसीक्यू आया है, क्या इसको प्री ट्रीटमेंट की जरूरत होती है, तो नहीं, इसको नहीं होती है। उसके बाद ह्यूमन एनाटॉमिकल वेस्ट पे आया है कि क्या क्या चीज़ें उसके एग्जाम्पल के तौर पे, ह्यूमन टिश्यू, ऑर्गन्स और बॉडी पार्ट्स, और उस पर फिर एमसीक्यू आया है कि भाई क्या करोगे, तो आईपीडी, इंसिनरेशन, प्लाज्मा पायरोलिसिस, डीप बरियल। ठीक, एनिमल एनाटॉमिकल वेस्ट पे वही आया है कि भैया येलो में डाला जाता है। सॉइल्ड वेस्ट के बहुत कॉमन है सॉइल्ड वेस्ट के एग्जाम्पल्स कि भाई ड्रेसिंग किस में डालोगे, प्लास्टर कास्ट किसमें डालोगे, shoe cover, N ninety five mask, face mask, blood bags या रेसिडुअल ब्लड या ब्लड कंपोनेंट्स, इनको किसमें डालोगे, तो भैया उसको येलो में डालो और क्या करोगे, इंसिनरेट करोगे सॉइल्ड वेस्ट जो है उसको। ठीक, एमसीक्यू हमको इस पे भी आया था कि साइटोटॉक्सिक ड्रग्स को किसमें डालोगे, तो भैया साइटोटॉक्सिक ड्रग को येलो में डालना है और क्या करोगे, तो इंसिनरेट करोगे। इस पे क्वेश्चन आ चुका है आपको एमसीक्यू। ठीक, माइक्रोबायोलॉजिकल वेस्ट पे भी एमसीक्यू आ चुका है, क्या करेंगे, तो उसको इंसिनरेट हमको करना है, इस पे भी एमसीक्यू आ चुका है। ठीक, एमसीक्यू आ चुका है हमको कि बायोडिग्रेडेबल वेस्ट प्रोडक्ट्स जो हैं वो किसमें डालते हैं, तो येलो बैग में। Three Ds of my hospital waste management क्या होता है, तो डिस डिस ड्रेन, तो डिसइंफेक्शन, डिस्पोजल और ड्रेनेज। उसके अलावा ये भी एमसीक्यू आ चुका है कि भैया एक एचआईवी पेशेंट का ब्लड है, उससे सोक्ड ड्रेसिंग है, तो उसको क्या करोगे, वन परसेंट हाइपोक्लोराइड से पहले तो ट्रीट करो, उसके बाद येलो बैग में डाल दो। ये भी एमसीक्यू आ चुका है। ठीक, उसके बाद एमसीक्यू हमको रेड बैग पे भी आ चुका है कि इसमें क्या डालोगे, तो कंटेमिनेटेड या रिसाइकलेबल वेस्ट डालते हैं। उसके एग्जाम्पल पे एमसीक्यू आ चुका है, जैसे कि catheter, urine bags, gloves, hazmat suit, oxygen mask. क्या करोगे उसको, उस पर भी एमसीक्यू आ चुका है। तो ऑटोक्लेविंग, माइक्रोवेविंग और हाइड्रोक्लेविंग, श्रेडिंग और म्यूटिलेशन भी करेंगे, रोड मेकिंग में भी इनका इस्तेमाल किया जाता है। ठीक, इस पे भी एमसीक्यू आ चुका है कि रेड बैग को इंसिनरेट नहीं करेंगे, और क्यों नहीं करेंगे इस पे आ सकता है क्योंकि आपको इसमें कैडमियम मिलता है इसलिए। ठीक, उसके बाद व्हाइट बैग पे भी एमसीक्यू आया है कि क्या डालते हैं व्हाइट बैग में, तो शार्प वेस्ट डालते हैं। इसके एग्जाम्पल के तौर पे बीसीजी सिरिंज पूछ लिया जाता है, क्योंकि सिरिंज दिखता है ना आपको तो आप सोचते हो प्लास्टिक की सिरिंज है तो ये इसको आप रेड में डाल दो, लेकिन नहीं भैया, बीसीजी सिरिंज जो है वो फिक्स्ड निडल होती है, इसलिए उसको व्हाइट में डाला जाता है। लेंसेट को भी व्हाइट में डाला जाता है, इस पे भी एमसीक्यू आ चुका है। ठीक, ब्लू में भी एमसीक्यू आ चुका है कि भैया ग्लासवेयर और मेटलिक बॉडी इम्प्लांट्स डालते हैं ब्लू में, इस पे एमसीक्यू आ चुका है। ठीक, और ब्लैक पे तो आ ही चुका है क्योंकि ब्लैक में सब फंसेंगे, इसलिए ब्लैक में क्या डालते हैं, रैपर्स वगैरह, प्लास्टिक कवर्स वगैरह ब्लैक में डालते हैं, और इंसिनरेटेड ऐश जो है वो भी ब्लैक डब्बे में डाली जाती है। एमसीक्यू आपको इस पे भी आ चुका है कि क्या-क्या चीज़ें biomedical waste guideline में अप्लाई नहीं होती हैं। रेडियो एक्टिव वेस्ट नहीं होता है, म्युनिसिपल सॉलिड वेस्ट नहीं होता है, ई वेस्ट को रिसाइकल करके ही डिस्पोज ऑफ करने सबसे अच्छा तरीका है, इस पे भी एमसीक्यू आ चुका है।
और एक एमसीक्यू ये आया था कि ये विद इन 75 किलोमीटर्स अगर ट्रीटमेंट मोडालिटी है तो आपको उस अस्पताल में डिस्पोजल और ट्रीटमेंट फैसिलिटी नहीं खोलनी है। ठीक, तो इतनी चीजें हैं जो आपको biomedicalwasteguidelines या कैटेगरीज में पता ही होनी चाहिए। Thank you.